हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। आज मैं एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ। सो आई होप कि आपको वो वीडियो पसंद आएगी। So let's get started. So सबसे पहले आप एक एमडीएफ बोर्ड ले लीजिए और आप इसको ग्रीन कलर से कोट कर लीजिए। इसके बाद आप वॉल पुट्टी से एक डो तैयार कर कर उस पर आप कॉर्नर्स पे अच्छे से डो को पेस्ट कर दीजिए। फिंगर से थोड़ा प्रेस करके उसको अच्छे से आप पेस्ट कर दीजिए फेविकोल लगाकर। और फिर उस पर आप अपने हिसाब से कोई भी टेक्सचर आप दे सकते हैं। ये हम इसका फ्रेम बना रहे हैं, इसलिए आपको इसके ऊपर टेक्सचर देना है। और फिर किसी भी फ्लैट ऑब्जेक्ट से आप इसके साइड्स को, कॉर्नर्स को अच्छे से आप इसको क्लीन कर लीजिए। अब मैंने क्राफ्ट पिस्ता शैल की हेल्प से मैंने ये बनाया है, तो आप इनको वाइट कलर से अच्छे से कोट कर लीजिए। देखिए मैंने बहुत सारे पहले से ही कलर करके रखे हैं। अब आप इस फ्रेम के चारों साइड में आप एक एक वॉल पुट्टी कॉन से एक एक लाइन और अच्छे से ड्रॉ कर लें तो आपको एक अच्छा सा आपको एक फ्रेम बनकर तैयार हो जाएगा। और बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, इसलिए आराम से वॉल पुट्टी कोन का यूज़ करके आप इसको अच्छे से कवर कर लें। फिर इसी कोन की हेल्प से आप जो आपने ये फ्रेम बनाया है इस पर आप अपने हिसाब से कोई भी डिज़ाइनिंग आप दे सकते हैं। मैंने
मैंने यहाँ पर इन्हें एक सर्कुलर फॉर्म में इनको डिज़ाइन दी है। इसके बाद फ्रेंड्स जो आपके पास पिस्ता शैल थे वो मैंने डिफरेंट डिफरेंट कलर से उनको कोट कर लिया है और फिर उन पर मैंने डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन डिज़ाइनिंग की है ताकि मैं अपने इन पिस्ता शैल को एक अच्छा सा फ़िश का शेप दे सकूँ। तो फ्रेंड्स एक बात देखिए, आपको जो भी डिज़ाइन आपको पसंद आता है या जो भी आपको कलर अच्छा लगता है आप अपने पिस्ता शैल के ऊपर वो कलर कीजिए और फिर डिज़ाइन भी अपने हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने पिंक पिस्ता शैल पर वाइट कलर के डॉट्स दिए हैं और वो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और फिर रेड कलर का एक पिस्ता शैल लीजिए, उसके ऊपर मैंने एक बड़ी डॉट लगाकर और साइड में छोटे-छोटे डॉट से मैंने उसको तैयार किया है। तो फ्रेंड्स आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। तो ये फ़िश जो है ये आपका किसी और क्राफ्ट में भी आपका फ़िश बनाने के लिए ये काम आ सकता है। और ये हमारे सारे अब पिस्ता शैल फ़िश की फॉर्म में बनकर तैयार हो चुके हैं। इसके बाद आप एक रेक्टेंगुलर शेप में अपने फ्रेम के बीच में एक स्ट्रक्चर बना लीजिए और आप उसको वॉल पुट्टी की हेल्प से आप उसको पूरा फिल कर लीजिए ताकि हम उसमें अपने जो हमने ये फ़िश बनाई है उनको अच्छे से लगा सकें। इससे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो ग्रीन कलर था आप उस पर दोबारा एक कोट कर लीजिए, क्योंकि उसमें थोड़ा सा मुझे लगा कि कलर शायद थोड़ा डार्क हो रहा है तो आप उसमें दोबारा से थोड़ा सा कलर कर लीजिए और फिर आप उस रेक्टेंगल को पुट्टी की हेल्प से पूरा फिल कर लीजिए और जो आपने पिस्ता शैल बनाए हैं, आप उनको अच्छे से उसमें थोड़ा सा फिंगर की हेल्प लेके आप अच्छे से उनको प्रेस कीजिए ताकि वो अच्छे से वॉल पुट्टी के अंदर लग जाएँ और फिर निकले ना।
अब आपके पास जो राउंड मिरर हैं, उनको पुट्टी की हेल्प से अपने इस फ्रेम में अच्छे से फिक्स कर लें ताकि वो निकले ना और इस तरह से ये आपका एक स्क्वायर शेप में ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद अपने बॉर्डर को आप ब्लैक कलर दें और उसको बड़ी ही फिनिशिंग के साथ उसको कंप्लीट करें। साइड में भी अच्छे से ब्लैक कलर लगाएँ ताकि इसमें वाइट कलर कहीं पर भी ना दिखे। फ्रेंड्स, जितने फिनिशिंग से आप इसको करोगे उतना ही अच्छा आपका ये फ्रेम दिखेगा। और इसके कंप्लीट होने के बाद देखिए फ्रेंड, मैं इसको ब्लू कलर करना भूल गई थी, तो प्लीज़ आप ये पिस्ता शैल लगाने से पहले ही आप इसको रेक्टेंगल शेप को आप ब्लू कलर से इसको अच्छे से कवर कर लें। मुझे इसमें बहुत प्रॉब्लम हुई लगाने में, इसलिए प्लीज़ आप इसको पहले ही कवर कर लें अच्छे से। और अब जो आपने साइड में जो ब्लैक कलर किया था उसके ऊपर आप गोल्डन कलर से, मेटालिक गोल्डन कलर से इसको अच्छे से कवर कर लीजिए। और देखिए ये आपका एक बहुत ही अच्छा इसको मेटालिक लुक दे रहा है। लास्ट में आप इन शेल्स को फ़िश का आकार दे दें तो ये और आइज़ और माउथ बनाकर इनको बहुत ही अच्छे से डेकोरेट कर लें। और लास्ट में अपने क्राफ्ट पे आप वार्निश करें। तो सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe my YouTube channel. And this is the final look of our craft. So thanks for watching. Bye.